आज हम समष्टि अर्थशास्त्र परिचय लेसन के शॉर्ट नोट्स लेकर आए हैं। चलते हैं समष्टि अर्थशास्त्र के पहले लेसन पे। मैक्रो शब्द ग्रीक शब्द मैक्रो से लिया गया है, जिसका अर्थ है बड़ा। ये अर्थशास्त्र की एक शाखा है जो समुच्चय से जुड़ी आर्थिक प्रक्रियाओं के विवरण और स्पष्टीकरण से संबंधित है। समुच्चय आर्थिक विषयों का एक संग्रह है जिसमें कुछ विशेषताएं समान होती हैं। 1936 में जॉन मेनार्ड कीन्स की पुस्तक the theory of employment, interest and money के प्रकाशन के बाद macroeconomics का उदय हुआ। macroeconomics समष्टि अर्थशास्त्र को ही कहते हैं। ये शाखा उन आर्थिक संबंधों या मुद्दों की जांच करती है जो संपूर्ण अर्थव्यवस्था को प्रभावित करते हैं, जैसे बचत और कुल खपत। ये पूर्ण रोजगार प्राप्त करने और उत्पादन क्षमता का विस्तार करने से जुड़े सिद्धांतों, समस्याओं और नीतियों का जांच करता है। आर्थिक एजेंट आर्थिक निर्णय लेने वाले व्यक्ति या संस्थानों को आर्थिक इकाइयाँ या आर्थिक एजेंट कहा जाता है। वे निर्माता या सेवा प्रदाता हो सकते हैं जो ये तय करते हैं क्या और कितना उत्पादन करना है। वे सरकार, नियम या बैंक जैसी संस्थाएं हो सकती हैं जो आर्थिक निर्णय लेती हैं, जैसा कि कितना खर्च करना है, क्रेडिट पर कौन सी ब्याज दर लेनी है, कितना कर लगाना है इत्यादि। महामंदी। महामंदी को व्यापक रूप से आधुनिक इतिहास की सबसे खराब और सबसे लंबी आर्थिक मंदी या मंदी माना जाता है। ये सब संयुक्त राज्य अमेरिका में शुरू हुआ। इसके बाद दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं पर इसका व्यापक प्रभाव पड़ा। ऐसा कहा जाता है कि महामंदी की शुरुआत अक्टूबर 1929 में संयुक्त राज्य अमेरिका में स्टॉक मार्केट के क्रैश के साथ हुई थी। अधिक विशिष्ट रूप से कहें तो 24 अक्टूबर 1929 को शेयर बाजार दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जिसे अमेरिकी इतिहास में ब्लैक थर्सडे के नाम से जाना गया। स्टॉक मार्केट क्रैश से वॉल स्ट्रीट के निवेशकों में घबराहट फैल गई, जिससे स्टॉक मार्केट को लगभग अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। इसके परिणाम स्वरूप बैंक जैसे प्रमुख वित्तीय संस्थान विफल हो गए। ये मंदी बाजार में खाद्यान्नों की अधिकता के कारण हुई, जिसके परिणाम स्वरूप कृषि कीमतों में गिरावट आई। युद्ध के दौरान कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, संयुक्त राज्य अमेरिका नए वैकल्पिक गेहूं उत्पादक केंद्र के रूप में उभरे। कम खपत और अत्यधिक निवेश के कारण तैयार माल के स्टॉक बढ़ने लगे, जिसके परिणामस्वरूप कीमतें कम हो गईं और परिणामस्वरूप कम लाभ मार्जिन हुआ। अर्थव्यवस्था में पैसा बिना बिके तैयार माल में बदल गया, जिसके परिणामस्वरूप रोजगार में भारी गिरावट आई और इसके परिणामस्वरूप आय का स्तर भी काफ़ी गिर गया। अर्थव्यवस्था में वस्तुओं की मांग इतनी कम थी कि उत्पादन कम हो गया, जिसके परिणामस्वरूप बेरोजगारी हुई। संयुक्त राज्य अमेरिका में बेरोजगारी की दर 3% से बढ़कर 25% हो गई। अर्थशास्त्र में महामंदी के अपने निहितार्थ और महत्व हैं, क्योंकि ये शास्त्रीय आर्थिक दृष्टिकोण के पतन की ओर ले जाता है। जो लोग मांग और आपूर्ति की बाजार गतिशीलता में विश्वास करते थे, उन्होंने कीनेसियन दृष्टिकोण के उभरने के लिए ज़मीन तैयार की।
इस घटना ने अर्थशास्त्रियों को macroeconomics को अर्थशास्त्र के एक विशिष्ट क्षेत्र के रूप में पहचानने के लिए पर्याप्त सबूत प्रदान किए। ये प्रवाह चार्ट महामंदी के कारण और प्रभाव संबंध का सारांश प्रस्तुत करता है। कम मांग अधिक निवेश दिखाता है, अधिक निवेश रोजगार का निम्न स्तर दिखाता है, रोजगार का निम्न स्तर उत्पादन का निम्न स्तर दिखाता है, उत्पादन का निम्न स्तर कम आय करता है और कम आय से क्या होता है, कम मांग होती है। तो ये जो है फ्लो चार्ट चलता रहता है। पूंजीवादी देश अर्थव्यवस्था। एक पूंजीवादी देश में पूंजीवादी उद्यम अधिकांश उत्पादन गतिविधि करते हैं। एक विशिष्ट पूंजीवादी उद्यम में एक या अधिक उद्यमी होते हैं। वे उद्यम चलाने के लिए आवश्यक पूंजी स्वयं प्रदान कर सकते हैं या उधार ले सकते हैं। राल्फ वाल्डो एमरसन के अनुसार अच्छा करना अच्छा करने का परिणाम है। पूंजीवादी का यही तो मतलब है। इस प्रकार की अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधनों पर निजी स्वामित्व होता है। ये मुख्य रूप से मूल्य तंत्र द्वारा शासित होती है, जिसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होता। सरकार की भूमिका केवल कानून व्यवस्था बनाए रखने की है। उत्पादन के इन साधनों के पीछे लाभ ही प्रेरक शक्ति है। इस आर्थिक संरचना को मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था या हस्तक्षेप फेयर के रूप में भी जाना जाता है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में हांगकांग, सिंगापुर, कनाडा, संयुक्त अरब अमीरात, आयरलैंड व अन्य शामिल हैं। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की महत्वपूर्ण विशेषताएं: निजी संपत्ति, कोई सरकारी हस्तक्षेप नहीं, लाभ मकसद, उद्यम की स्वतंत्रता, स्वामित्व की स्वतंत्रता, श्रम बाजारों में लचीलापन, उपभोक्ता संप्रभुता, मूल्य प्रणाली। नेक्स्ट आता है आय। राजस्व सामान्य व्यवसाय संचालन से अर्जित धन की राशि है और इसकी गणना औसत बिक्री मूल्य को बेची गई इकाइयों की संख्या से गुणा करके की जाती है। निवेश व्यय। निवेश व्यय को किसी व्यक्ति, व्यवसाय या सरकार द्वारा मशीनरी, भवन आदि जैसी नई पूंजीगत संपत्तियों के विकास के लिए किए गए किसी भी व्यय के रूप में परिभाषित किया गया है। मजदूरी दर। मजदूरी दर श्रम सेवाओं की बिक्री और खरीद के लिए ली जाने वाली कीमत है। दिहाड़ी मजदूरी। दिहाड़ी श्रम को उस श्रम के रूप में परिभाषित किया जाता है जिसे मजदूर दर के बदले में बेचा या खरीदा जाता है। उद्यमी। एक उद्यमी वो व्यक्ति होता है जो अपने द्वारा विकसित किसी विचार या उत्पाद के आधार पर अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने का जोखिम उठाता है। अधिकांश जोखिमों को उठाते हुए अधिकांश लाभ अर्जित करता है। वृहत आर्थिक दृष्टिकोण से अर्थव्यवस्था के चार प्रमुख क्षेत्र: घरेलू क्षेत्र, व्यवसायिक क्षेत्र, सरकारी क्षेत्र और विदेशी क्षेत्र। चार समग्र व्यापक आर्थिक क्षेत्र हैं जो व्यापक आर्थिक विश्लेषण के लिए ढांचे के रूप में काम करते हैं। ये चार कार्य सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी पर चार व्ययों की देखरेख करते हैं। घरेलू क्षेत्र।
ये क्षेत्र सभी उपभोक्ताओं, व्यक्तियों और समाज के प्रत्येक सदस्य को कवर करता है। घरेलू क्षेत्र उपभोग के लिए उत्पाद और सेवाएं खरीदता है, साथ ही भूमि, श्रम, पूंजी और उद्यमी जैसे उत्पादक इनपुट की आपूर्ति भी करता है। ये क्षेत्र सकल घरेलू उत्पाद के उपभोग व्यय घटक की देखरेख करता है। संक्षेप में, एक परिवार को एकल या लोगों के समूह के रूप में परिभाषित किया जाता है जो उपभोग और उत्पादन जैसी अपनी आर्थिक गतिविधियों के बारे में स्वतंत्र निर्णय लेते हैं। फर्म। घरेलू क्षेत्र के लोग फर्मों में श्रमिक के रूप में काम करते हैं और जीविकोपार्जन करते हैं। फर्में आर्थिक इकाइयाँ जो वस्तु और सेवा का उत्पादन करती हैं। वे उत्पादन कारकों का उपयोग और आयोजन करते हैं और लाभ के उद्देश्य से उत्पादन प्रक्रियाओं को अंजाम देते हैं। इसमें एकल स्वामित्व, साझेदारी और निगम शामिल हैं। ये क्षेत्र सकल घरेलू उत्पाद के निवेश व्यय की देखरेख करता है। सरकारी क्षेत्र। एक सरकार कानून और व्यवस्था बनाए रखती है, विकास और स्थिरता को बढ़ावा देती है, सरकारी सेवाओं का प्रबंधन करती है। ये क्षेत्र सकल घरेलू उत्पाद में सरकार की खरीद भागीदारी का प्रभारी है। सरकार का प्राथमिक लक्ष्य बांधों, सड़कों और भारी उद्योगों जैसी विकास परियोजनाओं को वित्त पोषित करने के लिए कर लगाना है, जिनकी निर्माण अवधि आमतौर पर बढ़ जाती है। सरकारी शिक्षा और स्वास्थ्य क्षेत्रों में भी निवेश करती है और कम लागत पर ये सेवाएं प्रदान करती है। उदाहरणों में परिवहन विभाग और पर्यावरण संरक्षण एजेंसी शामिल है। विदेशी बाह्य क्षेत्र। ये क्षेत्र उत्पादों और सेवाओं के निर्यात और आयात से संबंधित है। निर्यात तब होता है जब घरेलू स्तर पर उत्पादित वस्तु और सेवा शेष विश्व को बेची जाती है। जब सामान और सेवाएं विशेष विश्व से खरीदी जाती हैं तो इसे आयात कहा जाता है। माल के निर्यात और आयात के अलावा माल का प्रवाह हो सकता है, यानी एक देश दूसरे देश से पूंजी का स्वागत कर सकता है और विदेशी पूंजी का बहिर्प्रवाह यानी विदेशी क्षेत्रों देशों में निवेश हो सकता है। शुद्ध निर्यात, निर्यात घाटा आयात सकल घरेलू उत्पाद पर विदेशी क्षेत्र का एक व्यय है। तो आशा करते हैं कि आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। इसके नोट्स में इस लेसन के सारे भी जितने भी हेडिंग हैं वो सारे इंक्लूडेड हैं और बहुत अच्छे आसान शब्दों में ये वीडियो समझाया गया है। तो इससे आप अपने नोट्स तैयार कर लीजिएगा, जिससे क्वेश्चन आंसर करने में आसानी रहेगी।